तो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि क्या किसी कार में अगर आप अपनी कार को वॉशिंग सेंटर में लेके जाते हैं तो क्या आपकी कार में वाटर की अगर स्प्रे गन डाली जाती है तो उससे क्या आपकी कार के इंजन को हार्म पहुंचता है या फिर कार की इंजन चकाचक हो जाती है। दोस्तों, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता दूँ, अगर आप अपनी कार की इंजन में वाटर प्रेशर डालेंगे तो आप कुछ जगहों पर, जैसे आप इन जगहों को देख रहे हैं, ये जैसे चेसी है, इन जगहों पर आप अपने वाटर प्रेशर को थोड़ी कम लो स्पीड में डाल सकते हैं। ये सॉकर की माउंटिंग है दोस्तों, आप इन जगहों पर डाल सकते हैं। लेकिन जैसा कि आप देख रहे हैं इन जगहों पर, ये ये जो फ्यूज़ेस हैं, स्विचेस हैं, आप देख रहे हैं, ये है थ्रॉटल बॉडी है ये दोस्तों। इन जगहों पर अगर आप अपनी कार की वाटर प्रेशर को काफ़ी हाई लेवल से डालेंगे, जैसा कि ये है इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है, मैं आपको दिखा दूँ इसकी भी फ्यूज़ बॉक्स दोस्तों अभी खुल नहीं रही है, मैं आपको खोल के दिखा दूंगा। दोस्तों, इन जगहों पर अगर आप अपनी कार की वाटर प्रेशर को काफ़ी हाई स्पीड में डालेंगे तो ये सारी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस शॉर्ट कर जाएंगी। इनसे होगा कि आपकी कार के इंडिकेटर काम करना बंद कर देंगी। पहला, हो सकता है कार की काफ़ी सारी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस भी काम करना बंद कर दे कुछ देर चलने के बाद। ये हानि तुरंत नहीं होती है दोस्तों। अगर आपका अपने कार को उसके बाद हाई प्रेशर में एयर डलवा के सारे पानी को निकलवाते हैं तो उससे हो सकता है कि आपकी कार में किसी तरह का कोई हार्म ना पहुंचे। ये ये हार्म एक बार में नहीं पहुंचता है दोस्तों, जब तक कि आप दो तीन बार इसे हेवी प्रेशर में वॉश ना करें। दोस्तों, वॉश करने वाले तो आपकी कार के इंजन को इजीली वॉश कर देते हैं, उन्हें आपकी कार से क्या मतलब है, आपकी कार में किस तरह का हार्म पहुंच रहा है, उन्हें तो अपना काम करना है। तो दोस्तों, इस चीज़ की आपको ध्यान खुद रखनी पड़ेगी कि आप अपने कार को वॉशिंग सेंटर में लेके जाएँ तो मेरे ख्याल से आप अपने इंजन को खुद ही साफ़ करें घर ला के। आपको करना क्या होगा, आप अपने कार को धीरे धीरे स्प्रे गन से वाटर डाल डाल के इस जगह पे कुछ रगड़ के थोड़ा सा आप अपने क्लीन कर सकते हैं। इन इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को ना छुएं तो ही ज़्यादा बेहतर है। आप अपने फ्यूज़ बॉक्स को सिर्फ खोल के थोड़ा सा क्लीन कर सकते हैं दोस्तों, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन फिर भी दोस्तों, वाटर की हाई प्रेशर आपके कार के इंजन के इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को काफ़ी बुरे तरीके से डैमेज करती है, जो चाहे वो पेट्रोल इंजन हो या डीजल इंजन हो। और नए हाईटेक कार्स में तो और भी ज़्यादा जल्दी डैमेजेस होती हैं, क्योंकि उनमें इलेक्ट्रिकल अप्लायंस काफ़ी हाईटेक होते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ ये इस वीडियो से आपको ज़रूर मदद मिलेगी कार के इंजन को वॉश करवाते समय। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।